गंगाल हो चुके शिरलंका की ये तस्वीरे पूरी दुनिया को हैरान परिशान कर रही है मगर इन तस्वीरों में सबसे ज़्यादा अगर कोई डरा और सहमा है तो वो कोई और नहीं बलकि हमारा परोसी मुल्क पाकिस्तान है आखिरकार क्यों और क्या है इसकी पूरी की पूरी कहानी बताएंगे आपको मगर उसके पहले ये जान लीजिये जो शिरलंका आर्थिक सिती से जूच रहा है उसकी हालत किसी से छिपी नहीं लोग हताश हैं परिशान हैं निराश हैं हैं खाना खाने के लाले तक पड़ गए हैं दवाईया तक खरीदना दुश्वार हो गया है मगर सवाल ये कि इन तस्वीरों से पाकिस्तान क्यों खौफ जदा है तो चलिए अब डर की वज़ा भी जान लीजिए जानकार तो दावा कर रहे हैं कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान के हालाद शिरलंका से भी जादा बज़ से बत्तर हो सकते हैं इसकी वज़ा कुछ और नहीं बलकि पाकिस्तान में एक तरफ विदेशी कर्ज बढ़ना और दूसी तरफ विदेशी मुद्रा भंडार का खट्म होना नकदी संकट अलग से यानि की सर मुंडवाते ओले पड़ रहे हैं पाकिस्तान को आने वाले वक्त में दाने दाने के लिए मोहताज होना पड़ सकता है वैसे ही वो पहले से ही चीन के रह्मो करम पर जिंदा है डॉन की रिपोर्ट के मताबिक पाकिस्तान को पारी मोचे पर कंभीर चुनोती का सामना करना पड़ रहा है पिछले महीने चीन से लगभग दो अरब डॉलर का कर्ज मिलने के बावजूर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के विदेशी मुद्रा भंडार में काफी गिरावट दर्च की गई पाकिस्तान के हर तिमाही में बढ़ रहे विदेशी कर्ज से संकेत मिर रहा है कि सरकार अपने विदेशी कर्जों को चुकाने के लिए और भी जादा ब्याज पर कर्ज ले रही है State Bank of Pakistan के जून के महीने के डाटा के मताविक पाकिस्तान का विदेशी मुद्राभंडार लगातार कम हो रहा है जून में पाकिस्तान का विदेशी मुद्राभंडार 22 करोड डॉलर था शिरलंका के हालात और तस्वीरे देख पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान की हकूमत दोनों ही डरी सहमी है दिल्चसब बात यह है कि पाकिस्तान की मौदूगा सरकार ने ये खुलासा नहीं किया कि उसने किस दर पर चीन से दो अरब डॉलर का कर्ज लिया पाकिस्तान की हकूमत सक्ता से हटने से पहले ही जीन इसलामाबाद को कर्ज के भोज में धखेल चुकी थी लेकिन देश में शेहनवास शरीफ की नई सरकार के गठन के बाद भी कर्ज मिलने में दो महीने का इंतजार करना पड़ा तो क्या वाकई में चीन के हातों बिक चुका पाकिस्तान भी शिरलंका से ज़ादा कंगाली की कगार पर खड़ा है कि क्या वाकई में शिरलंका जैसी तस्वीरे पाकिस्तान मुल्क की भी देखने को मिल सकती है वेरो रिपोर्ट न्यूजवल इंडिया